एसिया का सबसे पहला ओइल टाउन हेलो गाइज वेलकम बेक टुमा यूटूब चैनल तुरिये से राइडर ब्लॉग्स तो गाइज आज और एक नाया ब्लॉग वीडियो में आप सभी का स्वागत करती हो तो गाइज आज मैं अपना पापा का प्यारा ये रेड ग्लेमर ले अलग लोकेशन में मेरा बाइक राइडिंग देखनें को मिले घ्रम ये जो भी रिएक्स नायगा मैं आप पूरी की पूरी कोछीज करूंगी आपको मेरा पूरा वीडियो में दिखाने के लिए तो अभी मैं सबसे पहले मस से रेडि हो लेती हैं मतलब अभी मोसं तो सुहा है और आभी मेरा सद और दो लोग है तो आपको अब इंट्रोडिश निक राती हो आपको वह बाद में पता जली जाएगा पाप पाप अब कि अब है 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 जो कि अब कि अब कि कि तो गाइज अभी हम आके इधर रुख चुका है ये देख सकते ये जवाज बहुती मुनलब ग्रीनरी ग्रीनरी दूर तक देखिए आप अधर ही बहुती जादा ग्रीनरी है तो अभी मैं इधर रुखी है आप लोगों को इधर का व्यू दिखाने वैसे बारिस भी आ रहा है तो गाइज देखिए दूर में बफिल्लो सब और इधर सुनसान सा रास्ता फेर पापा का रर्गलमर इधर खड़ा है तो गाइज जैसे कि मैंने आप लोगों को पताया था कि मेरा साथ और दो लोग है मैंने तभी आप लोगों को से इंट्रोडियूस नहीं करवाया था ब यह आ रहे हैं वह लोग पास आएंगे तो मैं आप लोगों को बताऊंगी ओके गाइस फाइनली आ चुके है जिसको मैं इंट्रोडियूस कराने वाली थी मेरा वीडियो में तो यह रखना मेरा भाया तो यही दोनों थे जो मेरे साथ आये है आज का वीडियूस करतेने के ल बेक केमेरा करके जरूर देखा देता है तो गाइस देख सेकते हैं वह अधर का दूर का व्यूँ तो गाइस वह रहा हम लोगा डिक बोई जो यहां से 2 किलिमेटर दूर है मतलब असिया का सबसे पहला ओएल टाउन तो इस में कभी आप लोगों को डिक बोई का भी सेर नजारा दिखाती हो तो गाइस भाई अभी दर में मेरा डिस्कुटी में बैठा हुआ है देख सेकते हो यहां पर डिस्कुटी है और मेरा भाई जो इदर पापा का प्यार ग्लेबर बैठा हुआ है जाम दोनों के बिना मोनु का वीडियो सूट नहीं होता है बिल्कुल सही करता है कि राइडिंग करता है तो हम लोगों को गया पख पकर वीडियो कर देना पड़ता है और मेक आप से लेके लिए कहीं नहीं चला भी किया तो थोरा बहुत ही जड़ा इकदम ग्रिंडरी है और देग की बहुता शलकर हम ज़्स लिग ते हैं तुम्हें आप लोगों क एक केमेरा करके दिखाती हो जाएगा तो हम सोजा कि इधर आया तो बेहन को लेके जाएगा बट अभी तो अल्रेडी 1230 हो चुका है पहुंचते पहुंचते साइद अगर चुटी हो जाएगा बेहन मिलेगा कि नहीं वैसे बेहन सोग्ड हो जाएगा क्योंकि आम उसको बता ही यह द उसको लेने आ रहा है तो चलो फिर जाके दे आएगा करें कर दो कर दो कर दो है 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 बड़ा प्यारा हम्मी का दुलारा पिल्टे लाले कारे नालो में बिकेए हुथ मुट्रे लाले कारे हुथ शनितार टो लोस्ती वो वो तो हमसी बंसिसले जैसे पानी शनित असलोगत है Coke मटर गश्थी खुली सडक में तकडी हम सर पिरे पिगड़े हुवे नाओ आब है हम आप दवे पन से आये हो ले हो पिर अपन शाय वार रहा है तो थाइस अभी अप देखे रहना है यह अभी आप अभी वेगा नहीं केपी ने किया दाना बाॉब हम अभी और भी खार बना रहा हैं आपने दर बना रहे हैं लो आप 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 अप वहाँ आप वहाँ आप निती पाइरात बड़ते हैं वहसे घृती कोई फाइदा नहीं है तो हम भी जाता है उदर आप कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर पहले मैं आज तो मदलब बारिश में घूम घूम की यहां तक पहुची हूं तब हम घुऽचा ही यह जगाने यहां लोग खेटी करते थे बटव अभी इधर खेटी नहीं किया जाता है इधर अभी लोग घर बनाके रहते हैं तो जुन का महीना बारिश का मौसम आप देख से लग रहे हैं इधर में आके तो चली का इस मैं भी इधर थोड़ा बहुत इंजोई कर लेती हो वैसे बारीश का मुसम अगर बारीश ज्यादा आगी अगर मैं हम ज्यादा भीग लिया तो बुखार हो जाएगा एन मेरा कॉलेज भी खुलने वाला है तो इसलिए ज्यादा का मैं हम बही से फ्का सब्सक्रा है बही सर्फ बही से सब्सक्रा मां एटिए कर दिर टोच अला है का मैं है तो अभी खाते हैं हम लग डेरी मिल्क, कित केट, ऑफ कोर्स तो अभी गयल चुका है, बारिस मतलब बारिस की कोई धूप में केलता है ना दिक्की में था तो इस अभी चलते हैं और थोरा आगे आप लोगों को आगे का और मज़ेदार मज़ेदार संदर संदर व्यू दिखाना है टू अब प्रेव वाव गयं। वाव गखाई छोच्छ ये चैल का ये प्रेंग है एक फिर एक्राव ली वॉवा आता है वाव गाइस लुक एट इस यलो फ्लावर कितना अच्छा लग रहे यह जगा में और यह फिल्ड तो काइस फाइनली घर वापास आ चुकी हो भीग भीग के कि मैंने बोला था मौसम का कोई ठीकाना नहीं है बारिश दे दिया आप लोग ने देखा वैसे का वीडियो में ज्यादा से ज्यादा मतलब रेक्शन ही दिखने को मिला आप लोगों को आप लोगों को आज का वीडि ब्लॉक्स के साथ बाई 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 वाइव नाइस दे अ बाई बाई आप